आपको भी अगर आलू बैंगन की सब्ज़ी खाना पसंद नहीं है और आप कभी भी आलू बैंगन की सब्ज़ी नहीं खाते तो देखिए आज के बाद ना आलू बैंगन की सब्ज़ी आपकी फेवरेट होने वाली है। घर के बड़े के घर के बच्चे भी सब्ज़ी को रोज़ बोल बोल के आपसे बनवाने वाले हैं, क्योंकि ये सब्ज़ी खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो देखिए इस सब्ज़ी को बनाने के लिए ना सबसे पहले इसका मसाला बनाकर तैयार कर लेना है, जिससे कि जो सब्ज़ी है खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होगी। अब देखिए इसके लिए ना सबसे पहले लहसुन ले लेना है। तो ये जो लहसुन की कलियाँ हैं ये 10 से 15 के बीच है और मैंने थोड़ी ज़्यादा इसलिए ली है क्योंकि जो इनका साइज़ बहुत छोटा है। अगर आप जो लहसुन ले रहे हैं उसका साइज़ बड़ा है तो आप थोड़ी कम भी ले सकते हैं। अभी मैंने एक बड़े साइज़ का प्याज लिया है। अब देखिए आधा प्याज ना हम इसमें डालेंगे और आधा जो प्याज है हम बाद में यूज करेंगे। तो प्याज को ना थोड़ा छोटा काट के लेना है। एक बड़ा चम्मच खड़ा धनिया ले लेना है। इन सभी मसालों के साथ अगर आप भी सब्जी बनाएंगे ना इस तरीके से जो सब्जी खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होगी। इसके साथ ही मैंने लिए है दो लौंग, सात से आठ मैंने लिए है काली मिर्च और एक ये इलायची लिए। इलायची को ना इस तरह से तोड़कर इसमें डालना है। इस तरह से डालेंगे ना तो जो इलायची है अच्छे से पिस जाएगी, जिससे जो सब्जी में इसका टेस्ट है ना बहुत बढ़िया से आएगा। अब सभी को ना अच्छे से पीस कर तैयार कर लेना है। अब देखिए मैंने ये दो बैंगन लिए हैं, तो बैंगन का जो टुकड़े हैं ना उसको आपको इस तरह से मोटे काट कर तैयार कर लेने हैं। बैंगन को ना आपको बारीक नहीं काटना, जितना मैंने मोटा आपको काट के दिखाया है ना आपको इतना ही मोटा काट के तैयार कर लेना है। इस तरह से बैंगन काट के अगर आप भी सब्जी बनाएंगे तो जो सब्जी देखने और खाने में दोनों में बहुत अच्छी बनकर तैयार होगी। अब तेल को ना बहुत अच्छे से गर्म कर लेना है और जब तेल अच्छे से गर्म हो जाए तो उसमें ना बैंगन को अच्छे से फ्राई कर लेना है। बैंगन को पूरा फ्राई नहीं करना, सिर्फ 95% तक ही बैंगन को फ्राई करना है। जब इतना बैंगन फ्राई हो जाए तो उसके बाद ना इसको निकाल लेना है। अब देखिए इस तरह से फ्राई कर कर जो बैंगन की सब्ज़ी बनाते हैं ना तो जो सब्ज़ी का कलर है वो भी अच्छा आता है। इसके साथ ही जो सब्ज़ी खाने में भी टेस्टी बनकर तैयार होती है। आप भी देख सकते हैं बैंगन का कितना अच्छा सा कलर आ गया है। अब देखिए इस सब्ज़ी में ना आलू बैंगन का जो साइज़ है आपको थोड़ा मोटा ही रखना है। मोटे साइज़ में ही दोनों को काट कर तैयार करने हैं। तो आलू भी मैंने थोड़े मोटे ही काटे हैं लंबाई में, तो आपको भी इस तरह से काट कर तैयार करने हैं। इसके बाद देखिए आलू को भी इस तरह से फ्राई कर लेना है। अब आप ना जब इस तरह से आलू को फ्राई करें तो आपको जो गैस का फ्लेम है वो आपको हाई रखना है। हाई फ्लेम पे ही आलू को इस तरह से फ्राई करके तैयार करना है। अब देखिए आप इस सब्ज़ी को थोड़े कम तेल में ही फ्राई करके बना सकते हैं, पर अगर आप इस तरह से बनाएंगे ना तो जो सब्ज़ियाँ खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होगी। आलू को इस तरह से ही चलाते जाना है और इसको फ्राई करते जाना है।
अब देखिए आलू को ना पूरा नहीं पकाना, आलू को ना 95% तक ही पकाकर तैयार करना है।
बाकी इसे जब ग्रेवी के साथ पकाएंगे ना तो जो इसका बाकी कच्चापन है वो जब दूर हो जाएगा। तो देखिए जो आलू है ना वे हल्के से गोल्डन कलर के हो चुके हैं, तो इतना ही इसको फ्राई करना है। अब धीरे धीरे करते हुए सभी आलू को ना कढ़ाई में से निकाल लेना है। अब देखिए कढ़ाई में ना काफ़ी तेल है, तो इस सारे तेल के साथ सब्ज़ी नहीं बनानी, तो जो एक्स्ट्रा तेल है ना उसको कढ़ाई में से निकाल लेना है।
अब देखिए, जब हम आलू बैंगन की सब्ज़ी बनाते हैं तो नॉर्मली हम घरों में जीरे के साथ बनाते हैं, पर ये जो सब्ज़ी है थोड़ी सी स्पेशल है तो मैं इसे जीरे के साथ नहीं बना रही, मैं बना रही हूँ इसे मेथी के साथ। तो इसमें ना एक चम्मच डाल लेना है मेथी दाना। इस तरह से अगर आप भी मेथी दाने के साथ सब्ज़ी बनाएंगे तो सब्ज़ी खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होगी और जो सब्ज़ी का टेस्ट है ना बिल्कुल हट के आएगा। अब जो बची हुई प्याज थी ना वो भी इसमें डाल लेनी है, मतलब हमने एक प्याज काट के रखी होती है ना, बाकी जो आधी थी वो हमने पहले इसमें यूज की थी और बाकी अब कर लेनी है। प्याज को चलाते हुए फ्राई कर लेना है जिससे कि जो प्याज का कच्चापन है वो दूर हो जाए। प्याज का हल्का सा कच्चापन दूर हो जाए और प्याज जो हल्के सी सुनहरे कलर के हो जाए तो इसके बाद इसमें टमाटर डाल लेना है। तो ये जो टमाटर है मैंने दो मीडियम साइज़ के टमाटर लिए थे जिन्हें मैंने बारीक बारीक काट लिया था। तो आप इसकी जगह ना टमाटर कोई पेस्ट बनाकर भी डाल सकते हैं, उससे भी जो ग्रेवी है काफ़ी अच्छे से बनकर तैयार होगी। नहीं तो आप इस तरीके से डाल सकते हैं, जैसे भी मतलब आप कंफर्टेबल हो आप उस हिसाब से इसमें डाल सकते हैं। टमाटर को ना इसमें काफ़ी अच्छे से पका लेना है। इसके साथ ही स्वाद अनुसार इसमें हरी मिर्च डाल लेनी है, तो मैंने एक हरी मिर्च डाली है। अब देखिए जो इस शुरू में ही मसाला बनाकर तैयार किया हुआ था ना वो भी इसमें मिला लेना है और इस तरह से चलाते हुए इसको अच्छे से पकाना है। इसकी अच्छे से भुनाई करनी है जब तक कि जो तेल है इसमें अलग से ना दिखाई देने लगे और इसका जो कच्चापन है काफ़ी अच्छे से दूर ना हो जाए। इस तरह से आप भी सब्ज़ी बनाएंगे, आपकी सब्ज़ी बहुत टेस्टी बनकर तैयार होगी। इसमें ना डाल लेना है। इसके बाद देखिए एक चम्मच हल्दी पाउडर स्वाद अनुसार डाल लेनी है, इसमें लाल मिर्च स्वाद अनुसार ही डाल लेना है, इसमें नमक। अब देखिए इसमें ना आपको एक्स्ट्रा कुछ मसाला डालने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जो हमने शुरू में खड़े मसाले का जो मसाला बनाकर तैयार किया था ना वो भी सब्ज़ी के लिए पर्याप्त है। तो इसमें ना आपको एक्स्ट्रा से कुछ नहीं डालना, उसका जो टेस्ट है ना सब्ज़ी में वो ही काफ़ी है। देखिए जो ग्रेवी है कितनी बढ़िया से बनकर तैयार हुई है, इसका भी जो कलर है कितना अच्छा लग रहा है देखने में। तो इसको काफ़ी अच्छे से पका लेना है जिससे कि जो सारे मसाले हैं उनका कच्चापन दूर हो जाए। और जब ग्रेवी में से ना तेल अलग दिखाई देने लगे ना तो उसके बाद ना इसमें इस तरह से आलू और बैंगन मिला लेनी है। अब देखिए इन सभी को ना अच्छे से मिक्स करना है। अब देखिए आपको ना गैस का फ्लेम जो है वो मीडियम कर देना है और जब तक सब्ज़ी बनती है आपको ना मीडियम ही रखना है, हाई फ्लेम बिल्कुल नहीं करना। हाई फ्लेम करेंगे ना तो जो सब्ज़ी है नीचे से जलने लगेगी, नीचे से कढ़ाई में ना लगने लगेगी। अब देखिए इसको ना अच्छे से मिक्स कर देना है। अब देखिए आप इसके बाद ना इसमें थोड़ा सा पानी भी मिला सकते हैं, नहीं तो आप इसको ना बिना पानी के ऐसे ही कवर करके ना पाँच छः मिनट के लिए ढककर छोड़ देंगे और धीमी आंच पर ऐसे ही पकाएंगे तो भी सब्ज़ी बनकर तैयार हो जाएगी।
पर मैंने ना थोड़ा सा देखिए इसमें पानी डाला है लगभग आधा कप के आसपास, क्योंकि मैं नहीं चाहती थी कि जो सब्ज़ी है थोड़ी सी भी तली पे लगे।
तो अब इसके बाद ना इसको इस तरह से कवर कर देना है और इसे छः से सात मिनट तक और पका लेना है। अब देखिए ये सभी काम ना आपको धीमी आंच पर करना है, हाई फ्लेम बिल्कुल नहीं करना। धीरे से ही पकाएंगे तो जो सब्ज़ी है काफ़ी अच्छे बनकर तैयार होगी और नीचे तले पर नहीं लगेगी। वैसे ना आप पानी नहीं भी डालना चाहते तो भी आप इसको इस तरह से ही बनाए बिना पानी के, वरना आपको इसको ढककर छः सात मिनट के लिए इस तरह से ही पका लेना है। जो सब्ज़ी का कच्चापन है ना वो दूर हो जाएगा। इसके साथ ही जो ग्रेवी में मसाले हैं, जो ग्रेवी है वो जो सब्ज़ी में ना काफ़ी अच्छे से कोट हो जाएगी, जिससे सब्ज़ी का खाने का बहुत अच्छा सा टेस्ट आएगा।
अब देखिए इसमें ना गरम मसाला डालने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है, क्योंकि हमने पहले ही काफ़ी इसमें मसाले डाले हुए हैं, तो आप बिना गरम मसाले के भी बना सकते हैं। हाँ, अगर आपके पास फ्रेश धनिया है तो आप ना लास्ट में वो थोड़ा सा इसमें डाल सकते हैं। हरे धनिया डाल लेने से जो सब्ज़ी है उसका बहुत बढ़िया टेस्ट आता है। तो आप देख सकते हैं हमारी जो सब्ज़ी कितनी अच्छे से बनकर तैयार हुई है। अब देखिए आप इस सब्ज़ी को ना किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हैं जिसके साथ आप इसको खाना चाहते हैं। मुझे उम्मीद है आपको आज का वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा, और वीडियो अच्छा लगा हो तो जाने से पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।